है। बुध को इंग्लिश में जो है ना Mercury कहते हैं, है ना, Mercury या कहीं कहीं इसको Mercury भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये Mercury क्या है, इसको ठीक ठीक देखना है, समझना है। बुध के बारे में हम आपको समझा रहे हैं। यह सौरमंडल का सबसे छोटा तथा सूर्य के सबसे निकट का ग्रह है। सौरमंडल का आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है, परीक्षा में ये प्रश्न आ सकता है कि सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तो आपको तुरंत जवाब देना है कि बुध। और यह सूर्य का सबसे निकट का ग्रह है, सूर्य का सबसे निकट का ग्रह है। बुध सूर्य की परिक्रमा केवल अठासी दिन में पूरी करता है। जितना ग्रह है सबसे कम समय परिक्रमा करने में, सूर्य का परिक्रमा करने में कौन लेता है? बुध लेता है। केवल अठासी दिन में यह जो है सूर्य का परिक्रमा पूरा कर लेता है। इसका कोई उपग्रह नहीं है, इसका जो है प्राकृतिक रूप से कोई उपग्रह नहीं है, ठीक है। इस ग्रह पर वायुमंडल नहीं है जिससे जीवन संभव नहीं है। यहाँ वायुमंडल नहीं है जिससे क्या है, जीवन संभव नहीं है। यह पृथ्वी के आकार में अठारह गुना छोटा है। यह पृथ्वी के आकार में अठारह गुना छोटा है। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल का तीन बटे आठ बुध का गुरुत्वाकर्षण बल है। पृथ्वी का जितना गुरुत्वाकर्षण बल होता है उसका तीन बटे आठ बुध का गुरुत्वाकर्षण बल होता है। बुध का तापांतर सर्वाधिक 560 सेंटीग्रेड होता है। कितना होता है? 560 सेंटीग्रेड होता है बुध, बुध का तापांतर। इसका घूर्णन काल अंठावन दशमलव छः दिन है। घूर्णन काल कितना दिन है? अंठावन दशमलव छः दिन है। मेरीनट टेन बुध का कृत्रिम उपग्रह है, है ना। बुध का कृत्रिम उपग्रह का क्या नाम है? मेरीनट टेन। समझे, इसको, इस मेरीनट टेन को हम लोग मानव बनाए हैं जो कि कृत्रिम उपग्रह है। समझ में आ गया बात। तो ये बुध जो है सबसे छोटा ग्रह है और आपको पूछ सकता है कि इसका कृत्रिम उपग्रह कौन सा है, तो इसको हम लिख दिए हैं मेरीनट टेन, ठीक है। इसको आप देख लीजिए और इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद फिर नेक्स्ट ग्रह आपको आगे हम बताते हैं। फिलहाल इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और चैनल होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वहीं पर बेल आइकन होगा उसको दबा दीजिएगा। ठीक।